वोई वीडियो देखो जो आए बीना ब्रेक के अभी डाउंलोड करें ताक आप अभी डाउंलोड करें ताक आप गाड़ी निकालते हैं खाकी वर्दी और काले कोट के दंगल पर आज दिली हाई कोट सुनवाई करेगा इससे पहले मंगलवार को दस घंटे बाद पुलिस वालों ने अपना धरना खत्म कर दिया अधिकारियों से मांगे पूरी होने का आशवासन मिलने के बाद पुलिस वाले धरना खत्म करने को रासी हुए दिल्ली पुलिस के अला अधिकारियों को अपने माध हतों को मनाने में 10 घंटे लग गए दस घंटे बाद जाकर जब मुक्षाले के बाहर प्रदर्शन कर रहे पुलिस कर्मियों को अपनी मांगों पर अधिकारियों से अमल का आश्वासन मिला तब जाकर पुलिस वालों का ये धरना खत्म हुआ खरीब 10 घंटे तक चले इस प्रदर्शन के दोरान क्या पुलिस कमिशनर क्या स्पेशल कमिशनर और क्या जॉइंट कमिशनर और पुलिस खाकी वर्दी के आला अधिकारियों ने एक एकर साथ बार अपनी ही साथियों को समझानी की कोशिश की लेकिन उनकी किसी भी अपील का आक्रोशित पुलिस वालों पर कोई असर नहीं पड़ा जब मांगों को मान लिया गया तब पुलिस वालों ने धरना खत्म किया इसके बाद देर राध पुलिस कमेशनर अमुले पतनाईक की तरफ से एक ट्वीट भी आया दिल्ली पुलिस सदा अपनी करमर्ता और कारी कुशलता के लिए जानी जाते रही है और हम सब इसके प्रतिष्ठा को नई उचायों तक पहुँचाने के लिए प्रतिबत हैं सहजनों की भावनाएं हमारी भावनाएं हैं और इन्हें हर संबंधित अधिकारियों तक पहुँचा दिया गया है हमारा कर कर्म विधी सम्मत होगा ऐसा मेरा पूरण विश्वास है दिल्ली पुलिस का शेश नेत्रेत्व आपके साथ है और हम मिलकर अपने स्वाभिमान और जन सम्मान की निरंत रक्षा करते रहेंगे पुलिस वालों की जिन मांगों को पूरा करने का आश्वासन दिया गया है उनमें मंगल वार सुभा से ही पुलिस मुक्षाले के बाहर सेकुन की संख्या में जवान जितना शुरू हो गए देखते ही देखते पुलिस मुक्षाले के बाहर प्रदर्शन कारियों की भीर बढ़ती चली गए हाथों में इनसाफ की तख्टियां लिए पुलिस वाले अपनी मांगों को लेकर अपने अधिकारियों के खिलाफ ही साड़कों पर उतराए एक तरफ पुलिस वालों का धरना चलता रहा तो दूसरी तरफ पुलिस मुक्षाले से लेकर ग्रिह मंत्राले तक हालात पर बैठकों का दौर जारी रहा देर शाम तक एक तस्वीर भी सामने आई जिसमें पुलिस कमिशनर अमुलिप पतनायक, ग्रिह मंत्री अमित शाह और उप राजपाल अनिल बैजल को ब्रीफिंग देते दिखाए दिये इस बीच दिल्ली के पुलिस वालों को देश भर से समर्थन मिलना शुरू हो गया इस बीचला वालों के पूर खुट के साथ है और हमें उम्मीद करते हैं कि कोट दोरा इगठित कमिटी मिस्पक्स नयाय करेगी और पुलिस को नयाय मिलेगा विहार के तमाम पुलिस कर भी, ऐसे हमारे बहुत लोगों से बाते हुई है, दिली पुलिस को नेतिक समर्थन दिया है। अपनी मांगें पूरा होने के आशवासन के साथ खाके वर्धी वालों का धरना तो खत्म हो गया, लेकिन वकीलों की हरताल अब भी जारी है। लेकिन देखना ये होगा कि कानून के रखवालों और कानून के मतवालों के बीच शुरू इस जंग का आखरी अंजाम क्या होता है चिराग गोठी और अर्विंद ओजा के साथ आज तक वियो रो अश्टोष मिश्रा हमाय समवाता से पुलिस हैड कोर्टर के बाहर खड़े हुए है उनके पास सीधे आपको लिए चलेंगे हमाय समवाता चिराग गोठी इस वक्त हमाय साथ तिलक नगर थाने की बाहर से जुड़ गए है पुलिस वालों की हरताल तो खत्म हो गई है एक तरह से लेकिन अभी भी डेडलोग की सिती बनी हुई है वकीलों की हरताल जारी है उनका धरना प्रदर्शन जारी है कहा पर जाकर ये बात थमेगी क्योंकि अब मामला हाई कॉर्ट तक पहुँच चुका है और हाई कोट में दरसल चुकी पुलिस ने कहा कि अपने अधिकारियों अपने जवानों अपने करमचारियों के हक में जाकर रिव्यू पेटिशन फाइल करेंगे कि आकिर जो सस्पेंशन जिन पुलिस वालों को निलंबित किया गया था 30,000 कोट के मामले में वो निलंबन वापस हो उस कारिवाई को रद किया जाए साथ ही वकीलों के खिलाफ कारिवाई हो लेकिन आज कम से कम दिल्ली के लिए अच्छी तस्वीर ये होगी नहा जो दिखाना भी जरूरी है कि जो पुलिस वाले कल धरने पे थे अपने अधिकारों को ले करके ऐसे में सवाल उठा कि अगर रक्षा करने वाले धरने पर होंगे तो दिल्ली की हिफाज़त कौन करेगा ये पुलिस हेटकोटर की तस्वीरे हैं जहां पर कल दंगल हो रहा था आज तमाँ पुलिस वाले काम पर लोट आए हैं और अमूमन हर जगे जितने भी थाने हर जगे पुलिस वाले लोटे हैं मांग वही है वही पुरानी की जिन वकीलों के चहरे सामने आये हैं कमसे कम उनके खिलाफ कार्यवाई हो 30,000 कोट के मामले में जुडिशिल जाच बैठी हुई है लेगिन आपको याद हो कड़कर डूमा की वो तस्वीर जहाँ पर पुलिस वाले को वकील पिटाई कर जिनका चेहरा तक पहचाना गया अब तक उनकी गिरफतारी नहीं हो पाई है पुलिस वालों को और उसमें लीडर्शिप क्राइसिस की पुलिस कमिशनर को आने में समय लग गया गरिह मंतरी ने अब तक एक बयान नहीं दिया जिनके अंदर सीधे पुलिस आती है केंदर सरकार की चुपी बैठकों का दौर लीडर्शिप क्राइसिस और केंदर सरकार की चुपी भी पुलिस वालों का मनोबल तोड़ती है मांग इतनी है कि कारेवाई हो इंतजार है पुलिस वालों का कि जो आरोपी वकील हैं उनके खिलाब कारेवाई होगी क्या वहाँ वकील धरने पर बैठ गहें कि जो पुलिस वाले गलत कर रहे हैं उनको उनका सस्पेंशन बर करा रहे हैं और बाकी जो डो आईपियस अधिकारी हैं उनको भी सस्पेंट किया जाए पुलिस वालों को ये मलाल है कि उनकी सुनवाई नहीं हो रहे है और जो आरोपी वकील है उनके खिलाफ कारवाई नहीं हो रहे है कब तक ये कारवाई हो सकती है ताकि ये जो डेड़ लॉक की सिती है वो खत्म हो सके और धर्ना खत्म हो सके वकीलों के काम भी प्रभावित हो रहा आई कोर्ट्स में देखिए पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया आरूपी की तलाश की जा रहे कल भी कई जग अपर चापे मारी की थी ये उस मैं पटिकलर केस की बात करो जिसमें साकेत में एक पुलिस कर्मी को पीटा गया था एक वकील के द्वारा इसके लाब पहले मैं आपको महल दिखाना लेकर जो है एक तरह से वहां बैठे हुए थे और हजारों की संख्या में तो सबसे बड़ी बात यह है कि ना सिर्फ पुलिस कमिशनर बलकि तमाम स्पेशल सीपीज जॉइंट सीपीज मौके पर पहुंचे उन्होंने यह कहा शौर किया कि इनकी मांगों को माना जाएगा इ लेकिन जो बाकी मांगे हैं इनको कमपनसेशन भी मिला है वकीलों के खलाब कारवाई भी हो यह मुकतमे भी दर्च किये गए हैं लेकिन सवाल यह है कि आखिर जब यह ज़ो अधिकारी हटाए गए थे स्पेशल सीपी लेवल के और एडिशन डी सीपी वो हाई कोर्ट के इं हटाल खत्म कर दिया बेरहाल एक दूसरी बड़ी परिशानी की बात करेंगे जो कि दिल्ली वालों को इस वक्त सता रहे है वो है प्रदूशन की क्योंकि प्रदूशन के खलाफ नगर निगम ने नया हथियार एजात किया है अब प्रदूशन के खात्मे के लिए अंटी स्म दिल्ली वालों की सांसों के दुश्मन प्रदूशन का अब होगा अंत क्यूंकि दिल्ली के दुश्मन बने प्रदूशन पर अब बरसेगी अंटी स्मॉक गन दिल्ली को धुमे की चादर में लपेटने वाले प्रदूशन को ये गन अपनी बोच्छारों की बुलिट से कुछ इस तरह चीर देगी जैसे ही ये गन आसमान की तरफ अपनी बोच्छारें बरसाईगी प्रदूशन की चादर छटती चली जाएगी इस गन की खास बात ये है कि कुछी सेकेंड के भीतर ये एक खास स्पॉट के प्रदूशन का लेवल तेजी से खत्म कर देती है दिल्ली में प्रदूशन से निपटने के लिए दिल्ली नगा निगम ने एक अनोखी पहल की है एंटी स्मॉग मशीन को यहाँ पर लाया गया है और ये मशीन खोड़ी देर में ही प्रदूशन को खत्म कर देगी यहाँ पर आप देखेंगे यह क्लाउट टेक की यह मशीन है इसका क्रायल चलना है और इसकी जो रेंज है वो 100 मीटर है पानी की फुआरे हैं वो बहुत दूर कर जाती है वो देखिए सामने पेड़ों में किस तरह से पानी की फुआरे जा रही है और इस से आसपास का सारा प्रदूशन खत्म हो जाएगा इस गन के जरीए सतर से सौ मीटर तक के एरिया में पानी की बहुचार गिरती है इन बहुचारों से धूल और प्रदूशन के कण जमीन पर गिर जाती है यह गन एक खास रिमोट से चलती है और पानी के टैंकर का इस्तेमाल करती है दिली में प्रदूशन के बड़ती कहर के बीच इस एंटी स्मोग गन का ट्रायल किया गया नगर निगम जल्दी इस गन के बारे में फैसला ले सकता है लेकिन गन के मैदान में उतरने से पहले ही सियासत का मैदान तैयार हो गया है और विपक्ष ने नगर निगम पर आरोप लगाना शुरू कर दिया है दिल्ली की जनता वायू परदूशन से आज जूज रही है दिल्ली सरकार विक्यापन में खोई हुए है और आर विवन का बहाना है लेकिन नगर निगम जमीन पर काम कर रहे हैं दिल्ली की जनता को वायू परदूशन से बचाने के लिए हम लगातार कदम उठा रहे हैं उसमें ये एक कदम ये जो कलाउड स्मोक गन हम लेकर का आ रहे हैं इससे वायू परदूशन को लगाम कर रहने में लोग रखेगी दूसरी सरफ M.C.D. भी लगातार प्रदूशन के होट स्पॉट पर पानी का चड़काव कर रही हैं इस बेच ओड एवन का आज तीसरा दिन है आज सड़कों पर सिर्फ एवन नंबर की गाडियों को ही छूट है नियम का उलंगन करने वाले वाहनों के खिलाफ पुलिस जम जबकि पहले दिन यानि सोमवार चार नवंबर को कुल 271 चालान हुए थे देखना ये होगा कि इन सारी कोशिशों का नतीजा आखिर क्या निकलता है अंकित यादव के साथ आज तक व्योग उदर दिल्ली में प्रदूशन को लेकर बीजेपी नेता के पास अचुक ग्यान की प्रदाफ्ती हो गई है यूपी के बीजेपी नेता विनीच शार्दा को यहां भी पाकिस्तान कहां दिख रहा है पाकिस्तान वो जहरीला साप है वो जहरीला आजगर है उससे हमको साथधान रहने के आवा सकता है कुछ भीकार नहीं सकता पर नहींकि गैस हावा कैसे आ रही है परहली और उधोक से इतनी हवा पुर्दूश नहीं हो सकते पूजारी जी जो पूजा कर रहे हैं वो भी मास्क पहने हुए है और ये जासी की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं जहां पर प्रदूशन का एक रंग ऐसा भी दिख रहा है अमरिज सर्भ में पूर मंतरी नव्जोज सिंग सिद्धू और पाकिस्तान के ब्राद मंतरी इम्रान खान के पोस्टर सामने आए है करतारपुर कॉरिडर खुलवाने के लिए इन पोस्टरों में दोनों को हीरो बताया गया है हिंदूस्तान के जमीन पर इम्रान खान के पोस्टर हिंदूस्तान में इम्रान को हीरो किसने बनाया सिद्धू और इम्रान पोस्टर में हीरो का सम्मान कॉरिडर के नाम पर सिद्धू इम्रान के पोस्टर पंजाब की सड़कों पर लगे पाकिस्तान के प्रधान मंतरी इमरान खान और प्रदेश के पूर्व मंतरी नवजोज सिंग सिद्धू के पोस्टर ने सियासत का पारा साथमी आसमान पर चड़ा दिया है पंजाबी भाशा में लिखे इन पोस्टरों में नवजोद सिंग सिद्धू और इमरान खान दोनों को असली हीरो बताय गया है जानकारी के मताबिक वेरका से कांग्रिस पारशद हरपाल सिंग ने ये पोस्टर लगाए है हरपाल सिंग के मताबिक वो करतारपूर कॉरिडूर खुलवाने के लिए दोनों की तरफ से की गई कोशिशों पर उन्हें बदाई देना चाहते है इसका मकसद तो कोई नहीं है ये तो प्रोग्राम के बारे में है भी जो लांगा खुलने वाला है नौ तरीक को सिधु और इम्रान के पोस्टर सामने आते ही सूबे के सियासत में भूचा ला गया और बीजेपी को सिधु पर निशान असाधने का एक और हथियार मिल गया बीजेपी नितार राजेश हनी ने कहा कि सिधु देश द्रोही हैं और ISOI के हाथों में खेल रही है नवजोज सिंग सिद्दू भारत के अंदर पंजाब के अंदर हलात खराब करने की कोशिश कर रहे है और पाकिस्तान की जो एजंसी है toolbox AI उनके हाथों में खेल रहे हैं नवजोज सिद्दू एक देश दुल्ही पहले भी थे अब भी हैं और आगे भी रहेंगे हालांकि तस्वीरें वाइरल होने के बाद इन पोस्टरों को आनन फानन में हटा दिया गया है इससे पहले पाकिस्तान से निमन्फरन सिविकार करने के बाद नव्योज सिंग सिद्धुने शनिवार को विदेश मंतरी एस जैशंकर से करतारपुर गलियारे के उद्धाटन समारों में शामिल होने के लिए सरकारी मन्जूरी मांगी है पाकिस्तान की इम्रान सरकार ने 9 नवंबर को करतारपूर गर्यारे के उद्घाटन में भाग लेने के लिए सिद्धू को नियोता दिया है अब उद्घाटन के पहले ही सामने आए इन पोस्टरों ने सियासत को और गर्मा दिया है अमरित्सर से अमित्शर्मा के साथ आज तक ब्योर उदर महराष्ट की अगर बात कर ले तो वहाँ पर सरकार को लेकर बीजेपी संग की सरण में पहुँच गई है तो महराष्ट में किसकी होगी सरकार और कौन होगा सरकार का हिस्सा ये सवाल चुनाव परिडाम आने के 12 दिन बाद भी जसका तस बना हुआ है हाँ ये अलग बात है कि मुलाकातों का दौर जारी है प्रेशर पॉलिटिक्स जारी है इसी क्रम में महराष्ट के मुख्य मंतरी देवेंदर फर्नवीस ने देर रात आरेसिस प्रमुक मोहन भागवत से मुलाकात की मोहन भागवत के अलावा सरकारवा भाया जी जोशी भी बैठक में शामिल रहे करीब एक घंटे तक मुलाकात चली और मीडिया से बगाइर कुछ कहे देवेंदर फर्नवीस वापस लोट गए देवेंदर फर्नवीस की मुलाकात से पहले शिवसेना नेताक किशोर तिवारी ने भी आरेसेस चीफ मोहन भागवत को चिठी लिखकर केंद्रिय मंतरी नितिन गटकरी के दखल की मांगी है यानि महाराष्ट में सरकार बनाने में आरेसेस की भूमिका बड़ी होने वाली है बहठाल देवेंदर फर्नवीस के मोहन भागवत से मिलने के पहले देवेंदर फर्नवीस के घर पर महराष्ट बीजेपी के बड़े नेताओं का मजमा लगा और जब ये मजमा खत्म हुआ तो बीजेपी के नेताओं ने एक सुर में कहा कि देवेंदर फर्नवीस के अगवाई में बीजेपी महराष्ट में सरकार बनाने जा रही है प्रपोजल कर रहे हैं उनको पूछना पड़ेगा भाई हमको कैसे पूछेंगे पहले चर्चा मुख्यमंद्री पत पर होगी बाद में सभी चर्चा होगी उनको निरने करना है अब ये निरने तो उनको करना है हम इंतजार करेंगे माहरष्ट की जनता ने भारतिय जनता पारटी शिव सेना महा इती को जनादेश सरकार स्थापन करने के लिए दिया है इस जनादेश का आधर करते हुए जल्द ही हम माहरष्ट में सरकार स्थापन करेंगे इधर बीजेपी अपने सारे कील कांटे दुरुस्त करके सरकार बनानी की तैयारी में है और उधर शिवसेना प्रमुक उधव ठाकरे महराष्ट के किसानों से घूम घूम कर उनकी समस्याइं ऐसे सुन रहे हैं जैसे महराष्ट के अगले सरकार वो खुद है शिवसेना अड़ी हुई है कि राज में 50-50 फॉर्मूला के तहट धाई धाई साल के लिए दोनों पार्टियों का मुख्यमंत्री हो माना जा रहा है कि बीजेपी इस बात पर तो सहमत है कि मंत्राले में शिवसेना के हिस्सेदारी 50 फिसदी हो मगर मुख्यमंत्री और ग्रेव मंत्री बीजेपी काही होगा वो भी पूरे पात साल तर मुख्यमंत्री जी नानों की किया है कि 50-50 पर्षेंट सत्ता में भागेदारी देने के परस्ताओं को मंजूरी कम दे रहे और उसके साथ जो पी डब्लूडी है, रिवीवनी है, होस्टिंग डिपार्मेंट है, अर्बन डिवल्लप्मेंट है, आईसे जो कोई इंपॉर्टन जो पूर्टफुलियो है, वो भी आदे-दे देने के लिए उनकी तयारी है खाली बीजेपी का कहना इतना ही है, कि हम मुक्य मंद्री पहता और हम मिनुश्री नहीं दे देगे, तो इस प्रस्ताओं पर सिवज सेना ने थूड़ी सी भूमी का बदलनी चाहिए आठ वले नसीहत दे रहे हैं कि शिव सेना को बीजेपी की बात मान लेनी चाहिए मगर दूसरी तरफ चुनाओं में हार के बावजूद एन्सीपी कॉंग्रिस का गठ बंधन मुस्कुराते हुए माहौल को भाप रहा है किसानों को मदद दिलाने के बहाने एन्सीपी कॉंग्रिस के नेता राजभवन होकर लोटे लेकिन उनके नेता अपने पत्ते खोलने को राजी नहीं दिखे महराश्ट की मौझूदा सरकार का कारकाल 9 नवंबर को खत्म हो रहा है जानी समय अपनी रफ़तार से बढ़ रहा है और सरकार बनाने का निर्णे लेने का वाक्त घट रहा है बीजेपी ही नहीं शिवसेना नेताओं के भी धैर का इमतहान हो रहा है विधर्ब से आने वाले शिवसेना नेता किशोर टिवारी ने आरेसस चीफ मोहन भागवत को चिठी लिखकर केंद्रिय मंतरे नेतिन गटकरी के दखल की मांग की है मुंबई से मुस्तफा शेख, तिवेश और कमलेश सुधार के साथ आस दक प्योड़े प्रियागराज की बात करेंगे जहां पर एक कॉलेज में छेड़ खानी को लेकर महाभारत चड़ गई है कुछ लड़कों ने चात्राओं के साथ छेड़ खानी करने की कोशिश की शिक्षकों ने रोका तो आरोपियों ने उन पर लाठी दंडे बरसा दिये कौपी पैन पकड़नी की उम्र में इन छात्रों के हाथों में लाठी डंडे हैं और जिन पर ये लाठी डंडे बरस रही हैं वो इन छात्रों को पढ़ाने वाले शिक्षक हैं कॉलिज के अंदर ये छात्र अपने ही शिक्षक पर दे दना दन लाठी डंडे बरसा रही एक दो नहीं बलकि सैकुणों छात्रे कठा होकर टीचर को बेरहमी के साथ पीट रही टीचर को खदेर खदेर कर जमीन पर गिरा गिरा कर पीटा जा रहा लाठ घूसे लाठी रंडे और बद्दी बद्दी गालियों से कॉलिज कैमपस में कोहरा मचा हुआ है शिक्षकों को पीटा जा रहा है और कॉलिज में जम कर तोरफोर की जा रही है देखिए ये छात्र कैसे जबरन क्लास के भीतर घुसने की कोशिश कर रहे है जैसे ही ये छात्र दर्वाजा तोड़कर क्लास के भीतर घुसे चीख पुकार शुरू हो गई छात्रों ने आफ देखा नताव और शिक्षक को पीटना शुरू कर दिया तस्वीरें प्रियागराज में सुराओं के आदर्श जनता इंटर कॉलिज की हैं जहां चेक अप के कारकरम का आयोजन किया गया था इस आयोजन में लड़कियों ने भी हिस्सा लिया इस बीच कुछ लड़के लड़कियों के साथ बगत्तमीजी करने लगे चात्राओं ने इसके शिकायद शिक्षकों से की तो उन्होंने कुछ लड़कों को पीट दिया बस धेर क्या था कुछ देर बाद आरूपी चात्र अपने साथियों के साथ कॉलेज पहुँचे और हंगामा बवाल शुरू कर दिया पहरे आरूपी चात्रों ने कॉलेज में तोर फोर की और फिर शिक्षकों को निशाना बनाया आरूपी चात्रों ने शिक्षकों को जम कर बेरहमी से पीटा बागी शिक्षक चात्रों को समझाने की कोशिश करते रहे लेकिन उन्हों ने किसी की एक नहीं सुनी और शिक्षकों के साथ जम कर मारपीट की इस मारपीट और हंगामे में कई लोगों को चोटे आई हैं पुलिस ने पांच नामजद और कई अग्यात लोगों के खिलाब केस दर्ज की कारवाई शुरू कर दी है लेकिन इन युवकों ने जिस तरह से कॉलिज के भीतर भुसकर इस वारदात को अंजाम दिया है उससे छात्राओं में तहशत का माहौल पंकट श्रिवास्ताओ त्रियागराज आज तक अगर हिम्बत और होसला हो तो हत्यार भी आगे उनके आगे बेकार साबित हो जाते हैं अमरित सर में एक ऐसा ही वारदात सामने आई है जहां पिस्टल और चाकू लेकर लूट के इरादे से आए बदमाशों को एक युवक्त में अपनी जाबाजी से भागने पर मचपूर कर दिया अमरित सर के टेलर रोड पर दो नकाब बोश बदमाश लूट के इरादे से एक मनी एक्सचेंजर के दफ्तर में दाखिल होते हैं एक बदमाश के सिर पर काली रंका हेलमेट होता है और दूसरे बदमाश ने भी अपना चेहरा रुमाद से ठका होता है मनी एक्स्टेंजर के दफ्तर में घुसते ही एक लुटेरा पिस्टॉल निकाल कर दफ्तर में बैठे युवक पर तान देता है तो दूसरा चाकु निकाल कर युवक को डराने लगता है इसके बाद दोनों लुटेरे युवक से पैसे निकालने के लिए कहते हैं लेकिन इन लुटेरों के सामने कुछ ऐसा होता है जिसके बारे में इन्होंने सोचा तक नहीं होगा इन लुटेरों ने सोचा था कि पिस्टॉल और चाकू के दम पर दुकान के भीतर बैठा भुपेंदर नाम का ये युवक डर जाएगा और सारे पैसे उनके हवाले कर देगा लेकिन यहाँ ऐसा कुछ नहीं हुआ अपनी मौत की परवा किये बिना भुपेंदर नाम का ये युवक लुटेरों से फिर गया भुपेंदर ने हाथ में चाकू था में लुटेरे को पकड़ा और उसे दुकान से बाहर ख़देरना शुरू कर दिया भुपिंदर का होसला देखकर पिस्टॉल था में लुटेरी की हिम्मत जवाब देने लगी भुपिंदर ने दोनों लुटेरों को खदेर कर दुकान के बाहर जाने पर मजबूर कर दिया इस बिच लुटेरों ने भुपिंदर पर चाकु से हमला किया और उसे खायल कर दिया लेकिन इतना होने के बावजूत थी भुपिंदर ने हिम्मत नहीं हानी और लुटेरों को बिना लूट के ही भागने पर मजबूर कर दिया लुटेरों के हमले में भुपिंदर बुरी तरह से घायल हो गया और अस्पताल में उसकी हालत नाजुक बनी हुई है फिलहाल पुलिस ने CCTV फुटिज के आधार पर बदमाशों के तलाश शुरू कर दी है लेकिन जिस तरह से युवक ने जांबाजी दिखाई है उसकी हर तरफ तारीफ हो रही है अमित शर्मा, अमरित सर आज तक उत्राखान के विकास नगर में एक निजी कंपनी के इलेक्ट्रिक गोदाम में फीशन आग लग गई आग ने पूरे गोदाम को अपनी चपेट पिले लिया, गोदाम बूदू कर जलने लगा, गोदाम में आग लगते ही चारो तरफ हरकम पंच गया और आनन फानल में फायर ब्रिगेट को बुलाया गया इसके बार आधा दरजन से जादा फायर ब्रिगेट की गारियां मौके पर पहुँची, आग काबू पानी की कोशिश की, लेकिन जब तक आग बूदाम जलकर खाक लग चुका था, आग लगने के पीछे शॉर्ट सर्कृट को बज़ा पताया जा रहा पसीरे देखे किस तरह से ये भीशन आखी फिले घंटो लग गया इस आग पर काबू पाने में, इलेक्ट्रिक सामान था, इसी वज़ा से आग ने और ज़्यादा विक्राल रूप ले लिया, और जब तक आग बुझाई जा सकी, तब तक सब कुछ चलकर खाक हो चुका था चिली के सैंटियागो प्रांथ में सरकार विरोधी प्रदर्शनों का दौर अभी जारी है, प्रदर्शन कारियों और पुलिस के बीच हिंसर जड़ब पो रही है, ऐसे में एक वीडियो सोशल वीडिया में वाइरल हुआ, इस वीडियो में एक प्रदर्शन कारी वाटर कैन कर पर पत्थर बरसाते हैं कि यह वीडियो दरसर अब सोचिल मीडिया पर वायल हो चुका है चिली की यह खबर जहां पर वाटर कैने ट्रक पर एक प्रदर्शन कारी चर गया और इसके बाद जोहीं नहीं रुखा कि इसमें एक मशीन गन को भी आनी पहुचाने की कोशिश की और पूरी तरफ अफ्रत अफ्री का महौल था लगातार प्रदर्शन कारियों को ख़रेणी की कोशिश की जा रही थी यह हिंसक प्रदर्शन दरसल चिली में काफी वक्त से चल रहा है मोरी सरकार ने नहरू की वरास्ता से जैसे कॉंग्रिस को मुक्ति कर दिया है दिली में नहरू, म्यूजियम मेमोरियल और लाइब्री की सुसाइटी के पुनर गठन में तीन कॉंग्रिसियों को बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है मलका जुन खडगे, करण सिंग और जैराम रमेश अब सुसाइटी के सुसाइटी के सुदस्य नहीं है इनकी जगे सरकार के चहेते सैंसर बोर अध्यक्ष प्रसून जोशी, वीजेपी नेता, अनिर्बान गांगुली को जखा दी गई है रधामिती सुसाइटी के अध्यक्ष है, जब कि राजना सिंगी सुसाइटी की उपाध्यक्ष और ग्रेमर्दी अमिच्छा, निर्बला सीतारमन और प्रकास जावरेकर सदस्य है आश्टोष मिश्रा हमाइस नवाता है, सब तमाम जानकारी के साथ हमाइसा जुड़ गए है आश्टोष पहले तो कई सरकों के नाम बदले गए, उसके बाद अब म्यूजियम तक से नेहरू परिवार का नाम और निशान मिटाया जा रहा है इस तरह के आरोप सरकार पर पहली भी लगते रहे, इसके बावजूद इस तरह का कदम क्या मन्शा है अब मन्शा तो देखे बीजेपी और सरकार बता सकती है, लेकिन हाँ आपके ने जो वाकिय कहा वो वाकिय बड़ा सटीक बैठता है कि नहरू की विरासत से मोधी सरकार ने कॉंग्रिस को ही हंटा दिया वैसे अमूमन जब भी ये सोसाइटी बनती थी, लगबग साल दो साल पर नहरू म्यूजियम लाइबरेरी और मेमोरियल का जो सोसाइटी है वो दुबारा गठित होती है, प्रधार मंतरी इसके अध्यक्ष होते हैं और सरकार के ही लोग इसके ज़्यादातर सदस होते हैं लेकिन कल शाम जो सांस्कृतिक मंतराले दौरा नोटिफिकेशन जारी हुआ है मैं उसी मेमोरियल के बाहर हूँ, नहरू मेमोरियल समारक और लाइबरेरी जिसकी जो सोसाइटी है उसमें जो कल्चरल मिनिस्टे का नोटिफिकेशन जैराम रमेश, कर्ण सिंग, कॉंग्रेस के जो नेता थे तीन उनको हटा करके, जिसमें एक पत्रकार का नाम है, गीतकार, प्रशून जोशी का नाम है और बीजेपी नेता अनिर्बन गांगुली, जाहिर है कॉंग्रेस को अब ये कहीने कहीं खटकेगा और दिल्चैस्प इसलिए क्योंकि नेहरू को लेकर के प्रधान मंत्री और बीजेपी के बड़े-बड़े नेता लगातार हमलावर रहे लेकिन अब उनकी जब विरासत थी, तो जैसा आपने कहा के सड़के तो बदलती रहीं अब तो उनकी विरासत से भी कॉंग्रेस नेताओं को भी गायब कर दिया गया है हम इंतजार कर रहें कि कर्ण सिंग, जैराम रमेश और जो कॉंग्रेस के नेता है कि वो अपनी पहली प्रतिक्रिया दें तागे फिर सरकार से आगे सवाल पूछा जाए बहुत बहुत शुक्रिया है सवाब जानकारिक लिए आपका आश्टोशी वो चिट्टी है, यह लेटर है जिसके माध्यम से सूचित किया गया है कि अब नए मेंबर कौन से होंगे, अध्यक्षपत पर कौन होगा और नए मेंबर्स में कहीं भी नहरू परिवार और गांधी परिवार से कोई भी सदस्य शामिल नहीं किया गया है आपको बता दें कि जो आरोब सरकार पर लग रहे हैं वो ये हैं कि प्रधान मंत्री ने अपने चहेतों को इस मेंबोरियल की जो अध्यक्षता है या यूँ कहें जो मेंबर हैं उसमें जगह दी है बात अब महराश में सरकार की गठन को लेकर करेंगे क्योंकि वहाँ पर हाला तेजी से हाथ से निकल रहे हैं इस वक्ती बड़ी ख़बर आपको बता दें शिरसेना फिर से पुराने राग अलाप रही है जिसमें बराबरी का हक और स्टीम पर की मांग है इसे पहले पर्णदिस ने संग से मुराकात की लेकिन शिरसेना का नया रुख परिशान करने वाने ताइम के विश्कर चुनाव से पहले गडबंदन जब गडबंदन के चर्चा हो रही थी तब यह हुआ था ना उस वक्त जो बात तई हुई थी उस वक्त जुष्पर समयती हुई थी यही प्रस्ताव है नया प्रस्ताव देना नया प्रस्ताव लेना उसका अपर चर्चा करने में आप टाइम क्यों विश्कर देना कोई प्रस्ताव ना आएगा न जाएगा प्रस्ताव जो पहले से था धरल्या प्रमानकरा जो ताहिश हुआ है जिस बातों पर समयती हुई है उ ही आप आगे लेकर जाएए यही प्रस्ता वैं नौबच गे में अभी के लिए बस इतना है लेकिन खबरों का सिसला आगे भी जाने रेगा झाल